Hello everyone, today we are coming back with our lecture number 7, okay, of this uh, series that is 8051 microcontroller. तो हम लोग 8051 Microcontroller का ये हमारा लेक्चर नंबर सेवन है, जिसमें हम लोग क्या देखने वाले हैं? We have to study about 8051 serial port programming in assembly. Assembly language में उसका पोर्ट के साथ कैसे प्रोग्रामिंग हो रहा है, सीरियल पोर्ट के साथ, वो आज हम देखेंगे। देन इसका रजिस्टर देखेंगे, कौन सा रजिस्टर इसके देखेंगे, एक पहला SBUF Register देखेंगे वो क्या रहता है, देन SCON Register क्या रहता है वो देखेंगे। ओके, तो ये चीज़ें हम लोग आज के लेक्चर में हमें डिस्कस करनी है, one by one, one by one इसका देख लेते हैं। तो फर्स्ट जो स्लाइड है वो है 8051 serial port programming in assembly. Okay, तो इसमें क्या क्या रहेगा देखो, पहले सिंस IBM PC जो है वो क-, या फिर कंपेटेबल कंप्यूटर बोलते हैं, वो वाइडली हम लोग यूज़ किसके लिए करते हैं, communicate with 8051 based system. हम हमेशा 8051 के साथ मतलब उसको मोस्टली यूज़ करते हैं हम लोग उसको, ओके, कम्युनिकेट करने के लिए। So we will emphasize serial communication of the 8051 with the COM port. इसलिए हम लोग कम्युनिकेशन किसमें करेंगे, 8051 और, अ, कॉम पोर्ट, जो पीसी का कॉम पोर्ट रहता है उसके साथ हम लोग कम्युनिकेशन करेंगे। ओके, दोनों के बीच में डेटा ट्रांसफ़र करना हमें हम शुरू करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट है वो क्या लिखा है, to allow data transfer between the PC and an 8051 system without any error. किसी एरर के बिना अगर हमें डेटा ट्रांसफ़र करना है दोनों के बीच में, we must make sure that the baud rate of the 8051 system, uh, five one system matches the baud rate of the PC's COM port. मतलब क्या, हमें पहले ये श्योर कर लेना है कि <clears throat> जो हमारा है, मतलब क्या हो रहा है देखो यहाँ पे हमारा ये है 8051, ओके, 8051 है यहाँ पे, ये हमारा पीसी का कॉम पोर्ट है। ओके, पीसी लिख देता हूँ मैं, ओके ना, हमारे पीसी का क-, कॉम पोर्ट है। दोनों के बीच में अगर डेटा ट्रांसफ़र करना है, यहाँ पे भी हो सकता है, यहाँ पे भी, दोनों साइड हो सकता है। तो डेटा ट्रांसफ़र करने के लिए क्या करना पड़ेगा, दोनों का पहला क्या मैच होना चाहिए, बॉड रेट मैच होना चाहिए। बॉड रेट मतलब क्या रहता है, उनका कितने बिट्स ट्रांसफ़र होता है पर सेकंड, कितना बिट्स ट्रांसफ़र होता है उसी को बॉड रेट बोला जाता है। तो वो कितनी वैल्यू है वो सब देखेंगे। देखो तो ये एक्चुअल में मैच होनी चाहिए दोनों के भी बॉड रेट्स, तभी वो डेटा ट्रांसफ़र होगा उसमें। तो इसमें देखो कुछ बॉड रेट्स है वो यहाँ पे मेंशन किए गए। Some of the baud rates supported by PC BIOS are listed in table 10.3। तो देखो इस टेबल में यहाँ पे बाजू में ही टेबल मैंने यहाँ पे इंक्लूड किया है। देखो इसमें आपको उसके कुछ पीसी बायोस मिलेंगे, मतलब जो पीसी और कॉम्पोर्ट इनको सपोर्टेड करने वाले जो बॉड रेट्स होते हैं ना, वो बॉड रेट्स कौन से कौन से। तो यहाँ पे पहला है 110, देन 150 है, देन 300 है, 600 है, देन 1200, 2400, 4800, 9600, 19200। मतलब कितना, मतलब ये एक्चुअल में क्या है, देखो पहले स्टार्टिंग के चार अगर छोड़ दिए ना, ये सब बिलो 1000 है, बाकी के सब अबव 1000 है, मतलब 1 के के ऊपर। ये ऐसे बॉड रेट्स रहते हैं।
डेटा ट्रांसफ़र के लिए बॉड रेट बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं baud rate in the 8051। 8051 का बॉड रेट देखते हैं कैसा है। 8051 transfers and receives data serially at many different baud rates, मतलब अलग अलग बॉड रेट पे वो डेटा ट्रांसफर करता है। Okay, then the baud rate in the 8051 is programmable, ये भी याद रखो प्रोग्रामेबल होता है बॉड रेट, मतलब हम लोग प्रोग्रामिंग से हम लोग उसको चेंज करवा सकते हैं। देन नेक्स्ट क्या है, this is done with the help of timer 1, timer 1 वहाँ पे यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट क्या है, the 8051 divides the crystal frequency by 12, जो क्रिस्टल फ्रीक्वेंसी है हमारी उसको 12 से डिवाइड करता है वो, to get the machine cycle frequency. उसके बाद उसको मशीन साइकिल फ्रीक्वेंसी मिलती है जब 12 से डिवाइड करता है। Then in the case of crystal, <clears throat> ji crystal की वैल्यू दी है देखो 11.0592, ये वैल्यू होती है। ओके, इक्वल टू होगा ये साइन। <clears throat> देन ये क्रिस्टल की वैल्यू है। Okay, the machine cycle frequency, तो इसको 12 से डिवाइड करना पड़ेगा तब हमें मशीन साइकिल फ्रीक्वेंसी मिलेगी। तो 12 से डिवाइड करने के बाद ये वैल्यू मिलती है 921.6 किलो हर्ट्ज। ओके, मेगा हर्ट्ज को 12 से डिवाइड किया और फिर किलो हर्ट्ज में वैल्यू लिखी है यहाँ पे, देखो यहाँ पे कैलकुलेशन करके दिखाया तो ये होगा। मतलब 8051 में क्या करते हैं, क्रिस्टल की जो फ्रीक्वेंसी है उसको डिवाइड करते हैं 12 से। 12 हमारे मशीन साइकिल्स होते हैं ना, तो मशीन साइकिल फ्रीक्वेंसी वहाँ पे मिल जाती है। देन नेक्स्ट क्या देखो, 8051 serial communication U A R T circuitry. Okay, तो यू ए आर टी जो है उसका सर्किटरी है divide the machine cycle frequency of 921.6 kilo hertz by 32 once more. Okay, तो अभी क्या करता है देखो 8051 का जो serial communication U A R T है, D circuit, U A R T circuitry है ना जो, वो क्या करता है डिवाइड करता है हमारे मशीन साइकिल फ्रीक्वेंसी को और किस कितने के साथ 32 से डिवाइड करता है। ओके, और एक बार पहले हमने 12 से किया, अभी कितना 32 से डिवाइड करता है, उसके बाद वो टाइमर 1 को देता है, उसके बाद वो बॉड रेट वहाँ पे सेट किया जाता है। तो therefore 921.6 kilo hertz divide by 32 gives 28,800 hertz. Okay, और ये हम टाइमर 1 को देंगे। This is the number we will use throughout this section to find the timer 1 value to set the baud rate. तो ये हम लोग एक्चुअल में timer 1 value to set the baud rate, baud rate set करने के लिए ये वैल्यू हम लोग यूज़ करेंगे, जो वैल्यू थी। ओके, 28,800 ऐसा, क्योंकि हमारा जो क्रिस्टल है यहाँ पे फिक्स है, मोस्टली हम लोग, अ, 11.0592 यही, अ, मेगाहर्ट्ज़ का ही, अ, ये क्रिस्टल हम लोग यूज़ करते हैं, इसलिए ये वैल्यू इसकी रहेगी। Main when timer 1 is used to set the baud rate it must be programmed in mode, mode 2। जब ये बॉड रेट के लिए टाइमर 1 हम लोग यूज़ कर रहे हैं तभी उसको प्रोग्रामिंग कहाँ पे करेंगे, मोड 2 में प्रोग्रामिंग होगा। That is 8 bit auto reload. Mode 2 हमारा ऑटो रीलोड होता है।
To get baud rates compatible with the PC, अगर पीसी के साथ कंपेटेबल होना चाहिए आगे बॉड रेट्स को, तो क्या we must load T H one with the values shown in table. तो हमें टी एच वन की ये जो ऊपर जो वैल्यूज़ दी गई है यहाँ पे, ऐसी वैल्यूज़ हमें वहाँ पे रखनी पड़ेगी। ओके, ये हम लोग देखेंगे ये टेबल देखो, ये, ये वाला नीचे का टेबल है, shows how to verify the data in table. देखो अभी टेबल क्या क्या है, टेन पॉइंट फोर देखो टेबल, यहाँ पे बॉड रेट्स दिए गए हैं डिफरेंट डिफरेंट बॉड रेट्स, और उसके साथ टी एच वन की डेसिमल में वैल्यू क्या है और उसकी हेक्साडेसिमल वैल्यू क्या है। हम प्रोग्रामिंग कर रहे हैं तो हमें हेक्साडेसिमल की वैल्यू डालनी पड़ेगी, डेसिमल डाल के मतलब नहीं है। ओके, तो देखो बॉड रेट पहला देखो क्या है, nine six zero zero. Okay, nine six zero zero ये बॉड रेट है, तो उसके लिए टी एच वन की वैल्यू है माइनस थ्री डेसिमल में, और जब हेक्स में करेंगे तो वो कैपिटल एफ डी ऐसा हो जाएगा। देन नेक्स्ट है फोर एट जीरो जीरो, तो उसका माइनस सिक्स आता है डेसिमल में, और इसमें हेक्साडेसिमल में वो बनेगा कैपिटल एफ ए ऐसा बनेगा। देन नेक्स्ट क्या है टू फोर जीरो जीरो, उसका यहाँ पे माइनस ट्वेल्व आता है डेसिमल में, और हेक्साडेसिमल में F four. Same thing twelve hundred के लिए, ट्वेल्व हंड्रेड के लिए यहाँ पे आएगा माइनस ट्वेंटी फोर, और यहाँ पे बनेगा वन, यहाँ पे एफ एट बनेगा, F eight. Okay, so this is all about the baud rate in the 8051। अभी नेक्स्ट देखते हैं, इसका एक एग्जाम्पल दिया गया है, देखो बॉड रेट का फाइंड इसका कैसे किया गया है देखो। तो with the X T L equal to eleven point zero five nine two, ये eleven point zero five nine two value है, ओके ना, इस बीच में पॉइंट रहेगा। देन नेक्स्ट क्या है, find the T H one value needed to have the following baud rates. अगर अलग अलग बॉड रेट्स है तो T H one value find करने के लिए, तो यहाँ पे देखो हमने ये इसमें टेबल में देखी थी वो सब वैल्यू अभी वेरीफाई हो गई। देखो टी एच वन वैल्यू अलग अलग के लिए दिए, तो यहाँ पे पहले हमारा फ्रीक्वेंसी आ जाएगा एक्स टी एल का। Then the machine cycle of frequency, तो उसको ट्वेल्व से डिवाइड करना पड़ता है, तो डिवाइड कर दिया तो nine twenty one point six आ गया। And zero two one six kilo hertz divide by thirty two, nine two one six यहाँ पे नाइन ट्वेंटी वन पॉइंट सिक्स ये यहाँ पे नंबर होगा, देखो nine twenty one point six. Okay, तो इसको क्या किया गया है, डिवाइड किया गया है थर्टी टू से, तो क्या मिला twenty eight thousand eight hundred, ये हमने देखा था। Okay, is the frequency provided by U A R T, U A R T से ये फ्रीक्वेंसी मिला है। अब ये टाइमर वन को जाएगा बेड बॉड रेट सेट करने के लिए, तो टाइमर, टाइमर वन क्या करेगा देखो, पहला क्या किया उसने देखो twenty eight thousand eight hundred, उसको क्या किया थ्री से अगर डिवाइड करते हैं तो उसको कितना मिलेगा baud rates nine six zero zero मिल रहा है। तो इसका मतलब उसकी वैल्यू कितनी होनी चाहिए थ्री, मतलब माइनस यहाँ पे थ्री यूज़ करते हैं माइनस थ्री, और वो क्या बनेगा equal to F D, F D बनेगा, is loaded into T H one. Same thing हमें अभी नेक्स्ट का भी करना है, twenty eight thousand eight hundred के लिए ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे तभी हमें टू फोर जीरो जीरो मिलेगा बॉड रेट। ओके, इस तरह से हमें एक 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 मिलेगी।
Same thing ten twenty eight thousand eight hundred को ट्वेंटी फोर से करेंगे तो फिर कितना मिलेगा, twelve hundred baud rate, twelve hundred मिलेगा। तो इसलिए हम लोग यहाँ पे ट्वेंटी फोर आएगी टी एच वन की वैल्यू। तो इस तरह से डिवाइड करने के बाद हमें वो वैल्यूज़ यहाँ पे मिल जाएगी। देखो यहाँ पे क्या लिखा है, notice that one twelfth, one by twelfth of the crystal frequency divided by thirty two, okay, is the default value upon activation of the 8051 reset pin. Okay, ये एक्चुअल में डिफॉल्ट वैल्यू है, कितना, one by twelfth of the crystal frequency, crystal frequency की जो वन बाई ट्वेल्थ वैल्यू है वो, और उसको डिवाइड किया है थर्टी टू से। But we can change the default setting, उसके साथ साथ हम लोग इसको चेंज भी कर सकते हैं। देखो यहाँ पे एक सिंपल स्ट्रक्चर में दिखाया गया ये प्रोसेस एक्चुअल में। देखो यहाँ पे पहले क्रिस्टल ऑसिलेटर रहता है, उसकी एक पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी रहेगी। यहाँ पे eleven point zero five nine two megahertz ही हमारे सिलेबस में हमने दिए है। देन उसको हम लोग डिवाइड करेंगे ट्वेल्व से, तो हमको nine twenty one point six kilo hertz मिलेगा। वो एक्चुअल में मशीन साइकिल फ्रीक्वेंसी है। और इसको अगेन हम लोग डिवाइड करेंगे, यू ए आर टी ने, ओके, ने बताया, इसलिए थर्टी टू, थर्टी टू से डिवाइड करेंगे और जो वैल्यू मिलेगी हमें, ओके, उसको हम लोग कहाँ देंगे, टाइमर को दे देंगे, टाइमर वन को। वो फिर वहाँ पे बॉड रेट सेट करेगा। कैसे सेट करता है देखो यहाँ पे जिसको जितनी वैल्यू चाहिए उससे डिवाइड करेगा, फिर उसको मिल जाएगी वो वैल्यू। ओके, इस तरह से बॉड रेट यहाँ पे सेट किया जाता है। नेक्स्ट क्या है, एस बफ रजिस्टर। तो एस बफ रजिस्टर एक्चुअल में होता क्या है वो पहले देखते हैं इसको। एस बफ रजिस्टर, तो देखो क्या है, वो कितने बिट का रजिस्टर है, एट बिट रजिस्टर है, इतना याद रखो, eight bit register use solely, okay, मतलब ज़्यादा नहीं, वो मोस्टली यूज़ किया जाता है, ओके, फॉर सीरियल कम्युनिकेशन, मतलब उसका मेन पर्पज सीरियल कम्युनिकेशन का ही in the 8051 for a byte of data to be transferred via the T X D line. Okay, अगर हमें टी एक्स डी लाइन मतलब ट्रांसफर लाइन है जो हमारी, okay, R X D T X D ऐसे दो लाइन थी ना, उसमें टी एक्स डी जो थी वो ट्रांसफर के लिए थी। तो हमें अगर डेटा ट्रांसफर करना है इस पे ट्रांसफर लाइन पे, it must be, uh, placed in the S buf register. तो पहले हमें उसको एस बफ रजिस्टर में रखना पड़ेगा डेटा को। Then similarly S buf holds the byte of data when it is received by the 8051 R X D line. तो एस बफ है ना, वो एक्चुअल में क्या करता है, इस डेटा को अपने पास ही रखता है, ओके, जब तक वो 8051 की जो आर एक्स डी लाइन है वो रिसीव नहीं करती, रिसीव लेने करने के लिए वो रेडी नहीं होती, ओके ना, इसलिए S buf can be access like any other register in the 8051। हम लोग 8051 के बाकी जैसे बाकी के रजिस्टर है वैसे हम लोग इस रजिस्टर को एक्सेस कर सकते हैं, ओके, इस तरह से वो एक्सेस हो सकता है पूरा। Then Look at the following examples of how this register is accessed. Okay, तो ये जो SBUF register है वो एक्सेस कैसे होता है, तो एक प्रोग्रामिंग यहाँ पे दिखाया गया है तीन लाइंस का, ये इसमें दिखाया गया है कि वो एक्चुअल में कैसे एक्सेस किया जाता है। तो फर्स्ट देखो क्या लिखा है, इंस्ट्रक्शन लिखा है move S buf comma hashtag D. Okay, तो इसका मीनिंग क्या हो गया, देखो जो एस बफ था उसको यहाँ पे लोड किया गया इन्होंने। ओके, किस वैल्यू दी है उसके साथ एक, ओके कितना फोर्टी फोर एच की वैल्यू दी है। एक्चुअल में उन्होंने डी लिखा था बट वो एस का आ गया उसके साथ। ओके, एस का मतलब डी का एस का है, मतलब एस का कोड बोलेंगे ना हम लोग, वो एक्चुअल में उसके साथ लोड हो गया उस लोकेशन पे, एस बफ में, एस बफ में स्टोर हो गया उसे। देन नेक्स्ट क्या है, move S buf comma A, मतलब क्या हो गया, एक्यूमुलेटर का जो कंटेंट है वो क्या आ जाएगा अभी एस बफ में आ गया। देन नेक्स्ट क्या है, move A comma S buf, मतलब क्या हो गया, कॉपी हो रहा है एस बफ का एक्यूमुलेटर में। ओके, इस तरह से ये इसका एक स्मॉल एग्जांपल दिया है कि ये किस तरह से एक्सेस किया जा सकता है। हम लोग एस बफ मतलब नॉर्मल रजिस्टर की तरह भी एक्सेस किया जा रहा है। देखो ये S buf move S buf comma A या फिर move A comma S buf, ये तो नॉर्मल हम लोग जब रजिस्टर्स लिखते हैं उसमें भी ऐसे इंस्ट्रक्शन हम लोग लिख सकते हैं ना, मतलब इसलिए बोला गया है कि हम लोग उसको नॉर्मल बाकी रजिस्टर्स देते हैं। S buf can be access like any other register in the 8051, बाकी रजिस्टर्स की तरह ही हम लोग उसको ट्रीट कर सकते हैं। देन नेक्स्ट क्या है, the moment a byte is return into S buf, मतलब एस बफ में अगर कोई भी हम लोग बाइट का इन्फॉर्मेशन लिखते हैं, it is framed with the start and stop bits and transferred serially via the T X D pin. मतलब अगर कोई भी हम लोग यहाँ पे इसका कोई भी डेटा लिखते तो क्या होता है, ये एस बफ रजिस्टर है वो तुरंत फ्रेम हो जाता है। फ्रेम कैसे हो जाता है, मतलब उसका स्टार्ट भी रहेगा और स्टॉप भी बिट्स भी उसमें आ जाएंगे तुरंत। And is transfer serially via the T X D pin, और वो क्या सीरियली ट्रांसफर करना स्टार्ट करेगा टी एक्स डी पिन से। ओके, टी एक्स डी लाइन से वो सीरियली ट्रांसफर करना स्टार्ट कर देगा। देन नेक्स्ट क्या है, similarly when the bits are received serially via R X D. Okay, तो अभी ये जो बिट्स है वो अगर सीरियली अगर रिसीव किए जा रहे आर एक्स डी के through, okay, the 8051 deframes it by culminating, culminating the stop and start bits. Okay, तो ये जो 8051 है वो तुरंत क्या हो जाता है, डिफ्रेम हो जाता है। डिफ्रेम मतलब स्टार्ट और स्टॉप बिट्स निकल जाएंगे तुरंत। ओके, रिसीव के करने के टाइम पे वो वहाँ पे डिफ्रेम होना स्टार्ट हो जाएगा by making a byte out of the data received. मतलब क्या करेगा वो जो डेट बाइट है उसको वहाँ से बाहर निकाल देगा। ओके, डेटा जो रिसीव कर रहे हैं उसमें, and then placing it in the S buf, उसके बाद वो एस बफ रजिस्टर में वहाँ पे उसको प्लेस्ड कर देगा। ओके, वहीं पे रख देगा। तो एस बफ रजिस्टर का ये मेन फंक्शनिंग हो गया। सेकंड देखो क्या अभी और एक रजिस्टर है हमारा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रजिस्टर है, इसका नाम है एस्कॉन रजिस्टर या फिर इसको बोला जाता है सीरियल कंट्रोल रजिस्टर। ओके, इसका नाम में ही कंट्रोल है, मतलब ये कंट्रोलिंग का ही पर्पज करेगा। ओके, तो एक देखते हैं इसका एक एक bit. The SCON register is an 8-bit register used to program the start bit, stop bit and data bits of data framing among other things. Okay, तो SCON register का मेन फंक्शन क्या है, ये क्या करता है, 8 बिट रजिस्टर है और ये प्रोग्रामिंग करता है, स्टार्ट बिट, स्टॉप बिट या फिर डेटा बिट्स जो रहते हैं फ्रेमिंग के लिए यूज़ करते हैं, उस, उसका वो मेन प्रोग्रामिंग का काम यहाँ पे SCON register का होता है। देन क्या होता है, the following describes various bits of the SCON register. तो अभी देखो यहाँ पे हमें SCON register के अलग-अलग बिट्स यहाँ पे मालूम पड़ रहे हैं। ओके, फर्स्ट तो देखो यहाँ पे क्या है, देखो कितने बिट्स है यहाँ पे, 8 बिट रजिस्टर बताया गया था ना। ओके, यहाँ पे लिखा है देखो 8 बिट रजिस्टर, तो 8 बिट रजिस्टर है इसलिए क्या हो गया यहाँ पे बिट्स देखो कितने हैं, 8 है टोटल, डी ज़ीरो से लेके ये डी सेवन हो जाएगा। तो देखो फर्स्ट जो बिट है उसको क्या नाम दिया गया है, एस एम ज़ीरो, वो एक्चुअल में एसकॉन का सेवेंथ बिट लिखा हुआ है। सेवेंथ मतलब वो एक्चुअल में जीरो से सेवन लेता है, मतलब 8 बिट हो गया वो टोटल। ओके, एसकॉन डॉट सेवन लिखा है। तो S M zero, S M zero का मीनिंग क्या है, serial port mode specifier. Mode specifier काम करता है, मतलब मोड्स को स्पेसिफाई करने का काम करेगा। सेकेंड है वो एस एम वन है, वो उसका काम भी वही है, वो भी मोड स्पेसिफायर का ही काम कर रहा है। देन यहाँ पे हाँ हाँ ओके, देन नेक्स्ट क्या है, S M two. S M two actual में क्या है, use for multi processor communication. Okay, उसको हमेशा जीरो ही करके रखेंगे, मल्टी प्रोसेसर कम्युनिकेशन के लिए यूज होता है। देन नेक्स्ट क्या है, आर ई एन, इसको ये एक्चुअल में एसकॉन का फोर्थ है, देखो क्या है एसकॉन डॉट फोर। तो आर ई एन का मीनिंग क्या रहता है, देखो ये एक्चुअल में इनेबल का काम करता है, सेट और cleared by software to enable और डिसेबल रिसेप्शन, मतलब जो रिसीविंग की प्रोसेस है वो इनेबल करना है कि डिसेबल करना है, इसका काम ये आर ई एन का रहता है। देन नेक्स्ट क्या है, T B eight. T B eight मतलब ये मोस्टली यूज़ नहीं किया जाता, ओके, कि ये टाइमर बिट जैसा हम लोग आगे देखेंगे इसका। देन आर बी एट भी, ये भी मोस्टली नहीं यूज़ किया जाता है। ओके, देन नेक्स्ट क्या है देखो, T I, T I actual में मेन है, ये क्या है देखो, ट्रांसमिट इंटरप्ट फ्लैग। ओके, जब इंटरप्ट ट्रांसमिट किया जाता है ना तभी वो यहाँ पे ट्रांसमिट इंटरप्ट आ जाता है। Set by hardware at the beginning of the stop bit in the mode one. Okay, mode one में वो स्टॉप बिट के बिगिनिंग में ही यहाँ पे वो हार्डवेयर से ये किया जाता है। ओके ना, यहाँ पे सेट किया जाता है। Must be cleared by software, और सॉफ्टवेयर से वो क्लियर किया जाता है। आर आई क्या है देखो, आर आई जो है हमारा रिसीव इंटरप्ट फ्लैग है, ओके ना, ये भी फ्लैग बिट है, दो फ्लैग बिट्स हो गए यहाँ पे। Okay, set by hardware half way through the stop bit time, मतलब स्टॉप बिट के हाफ वे तक, हाफ वे से ही वो वहाँ पे सेट हो जाएगा in mode one. Then must be cleared by software, software के साथ वो क्लियर हो सकता है।
इसमें क्या क्या बताया देखो एस एम टू जो है हमारा वो हमें यूज़ नहीं होता मोस्टली, टी बी एट और आर बी एट ये भी नहीं, तो ये तीनों को भी क्या जीरो करके रखना चाहिए। ओके, ये बताएँ। देन नेक्स्ट देखते हैं, इसमें के कुछ बिट्स देखेंगे। तो पहला बिट है एस एम जीरो और एस एम वन। तो S M zero S M one क्या था हमारा, मोड स्पेसिफायर था, जो एक्चुअल में मोड्स बताएगा, अलग अलग मोड्स वहाँ पे वो फिक्स करेगा। तो कौन से कौन से मोड से वो अभी पता चलेंगे। देखो S M zero and S M one are D seven and D six, हमने बताया ना यहाँ पे, ये हमारा डी जीरो है और ये जो है वो डी सेवन है। ओके, तो डी सेवन और डी सिक्स अभी हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे। ओके, तो डी सेवन और डी सिक्स मतलब हमारा D S M zero and S M one है। ओके, ये SCON Register का this two bits determine the framing of data by specifying the number of bits. Okay, तो ये दोनों बिट्स है ना, वो एक्चुअल में हमें फ्रेमिंग के बारे में बताएगी कि, अ, कैसे डेटा स्पेसिफाई किया जाएगा, हर कैरेक्टर के लिए कैसे वहाँ पे कौन सा मोड रहेगा। And the start and stop bits they take the following combination. तो एक अलग अलग नीचे के सब कॉम्बिनेशन वो लेगा। देखो S M zero S M one के, तो अगर वो जीरो जीरो रहेगा तो वो कौन सा मोड होगा, सीरियल मोड के लिए काम कर, जीरो सीरियल मोड जीरो काम करेगा। जीरो और वन रहेगा वो, तो वो क्या करेगा, serial mode one eight bit data, then stop bit भी होगा, स्टार्ट बिट भी होगा यहाँ पे। ओके, सब यहाँ पे हो जाएगा। एंड वन जीरो जब रहेगा वो तभी सीरियल मोड टू यूज़ करेगा। ओके, और जब भी ये बनेगा सीरियल मोड थ्री तब ये क्या करेगा, वन वन होगा इसका, S M zero S M one दोनों वन ही होंगे, मतलब हाई लो हाई पे। नेक्स्ट क्या है, of the four serial modes, मतलब चारों के चारों सीरियल मोड में से mode one is of interest to us, मतलब हम लोग मोस्टली काम करेंगे मोड वन पे। ओके, देन नेक्स्ट क्या है, in the SCON register when serial mode one is chosen, अगर हम लोग SCON Register में कोई अगर, अ, सीरियल वन अगर हम लोग चूज़ करते हैं, देन क्या हो जाएगा, हमारा डेटा फ्रेमिंग बिट है वो जो एट बिट्स रहते हैं टोटल, फिर वन स्टॉप बिट आएगा and then one start bit भी आएगा, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है वैसा। Okay, which makes it compatible with the COM port of I B M और कंपेटेबल पीसीज, मतलब वो हमारे पीसी के साथ हमें पीसी के कॉम पोर्ट के साथ वो कंपेटेबल होगा। देन नेक्स्ट क्या बताया गया, more importantly serial mode one allows the baud rate to be variable. Baud rate जो है वो वेरिएबल यहाँ पे अलाउ करता है and is set by timer one of the eight zero five one, और एट जीरो फाइव वन के टाइमर वन के साथ सेट होता है। नेक्स्ट क्या है, in serial mode one for each character और total of ten bits are transferred. मतलब सीरियल मोड वन में हर एक कैरेक्टर के लिए टोटल कितने दस बिट होते हैं, ओके, ट्रांसफर होते हैं। Where the first bit is the start bit Followed by eight bits of data. उसी के साथ फिर क्या क्या जाता है, एट बिट्स जाते हैं। ओके, पहला स्टार्ट बिट रहेगा, उसके बाद एट बिट्स जाएँगे एंड लास्ट में एक, अ, हमारा स्टॉप, स्टॉप बिट भी रहेगा। ओके, तो मतलब ये ऐसे हमारे दस बिट रहेंगे, दस में से भी पहला स्टार्ट है, बाद में स्टॉप है और बीच में ये एट बिट्स रहेंगे यहाँ पे। ओके, तो ऐसे टोटल टेन बिट्स यहाँ पे टोटल पे आएँगे, character of total ten bits यहाँ पे ट्रांसफर होता है। देन नेक्स्ट देखते हैं अभी एस एम जीरो हो गया, एस एम वन देख लिया हमने। अभी जो है एस एम टू देखेंगे। S M two mostly use नहीं होता है हमारे इसमें, वो हम लोग जीरो ही रखते हैं, बट फिर भी देख लेते हैं। और आर ई एन नहीं वो देखेंगे। तो एस एम टू देखो क्या है, is the D five bit of the SCON register. Okay, this bit enables the multi processing capability of the eight zero five one. Eight zero five one का मल्टी प्रोसेसिंग कैपेबिलिटी है, उसके लिए यूज़ होता है। और our applications we will make S M two equal to zero. हमारे एप्लीकेशन के लिए वो यूजफुल नहीं है, हम सीरियल कम्युनिकेशन पे काम कर रहे हैं ना अभी, तो इसमें तो ये ज़रूरी नहीं है, तो इसलिए हम लोग उसको जीरो करके रहेंगे। Since we are not using the eight zero five one in a multi processor environment. Okay, multi processor environment के लिए नहीं यूज़ कर रहे, इसलिए हम लोग उसको जीरो करके रखेंगे। नेक्स्ट देखो क्या है, द आर ई एन, वो क्या है एक्चुअल में रिसीव एनेबल, ओके है ना इसका फुल फॉर्म। देन बीट देखो कौन सा है, यहाँ पे डी फोर बीट है, आर ई एन के लिए जो बीट है वो यहाँ पे। ओके, ये एक्चुअल में क्या है, डी फोर है ऑफ द एसकॉन रजिस्टर है, वो डी फोर है, एसकॉन का डी फोर बीट है। The R E N bit is also refer to as SCON dot four, since SCON is a bit addressable register, bit, bit by bit हम लोग एड्रेस कर सकते हैं। When the R E N bit is high, okay, it allows the eight zero five one to receive data. मतलब जब ये हाई रहेगा आर ई एन बिट यहाँ पे, मतलब एक्टिव हाई है ना ये, इसलिए तो तभी वो रिसीव करे, करेगा data on the R X D pin. Okay, as a result if you want the eight zero five one to both transfer and receive data, दोनों अगर हमें ट्रांसफर रिसीव दोनों करना है, R E N must be set to one, तो हमें उसको आर ई एन बिट को हमें वन करना पड़ेगा, मतलब हाँ सेट करना पड़ेगा। By making R E N equal to zero the receiver is disable, मतलब रिसीविंग का काम कर रहा है एक्चुअल में। अगर हमें हम लोग इसको जीरो करके रखेंगे तो हमें कुछ भी नहीं मिलेगा, मतलब एनेबल डिसेबल हो जाएगा पूरा। ओके, रिसीविंग का काम। Making R E N equal to one और R E N equal to zero can be achieved by the instructions. हम इसको इंस्ट्रक्शन से कर सकते हैं, वो कैसे, तो दो इंस्ट्रक्शन दिए गए, set B SCON dot four, ये लिखेंगे तो ये सेट हो जाएगा, then C L R SCON dot four, फिर ये क्लियर हो जाएगा वहाँ पे, मतलब जीरो बन जाएगा। देन नेक्स्ट देखो क्या है, ये हो गया। देन देखो यहाँ पे notice that this instruction use the bit addressable features of the register SCON. SCON का बिट एड्रेसेबल फीचर यहाँ पे ये इंस्ट्रक्शन यूज करते हैं। This bit can be use to block any serial data reception, मतलब ये जो बिट्स है वो एक्चुअल में किसी भी सीरियल डेटा रिसेप्शन के लिए ब्लॉक करने के लिए भी यूज होते हैं।
And is an extremely important bit in the SCON register. बहुत इंपॉर्टेंट है ये आर ई एन बिट जो है वो, क्योंकि एनेबल डिसेबल पूरा इस पे ही है। अगर ये काम नहीं करेगा तो कुछ आगे जा डेटा पास ऑन ही नहीं होगा। देन नेक्स्ट है, तो ये लास्ट हमारा स्लाइड है। देखो क्या इसमें टी बी एट और आर बी एट एक्चुअल में यूज़ ही नहीं हो रहा है, D B eight R B eight हमारे काम के लिए, फिर भी हम लोग देख लेते हैं इसका यूज़ क्या है। देखो ये एक्चुअल में बीट डी थ्री है एसकॉन का, और इसमें क्या है, use for serial modes two and three, मतलब हम लोग काम कर रहे हैं सीरियल मोड वन में, इसलिए हमें यूज़ नहीं है, तो मोड टू और थ्री में काम कर रहे हैं तो उसको ये काम लगेगा। We make T B eight equal to zero since it is not use in our application, हमारे एप्लीकेशन में यूज़ नहीं है। देन आर बी एट देखो क्या है, ये भी हम लोग जीरो ही करके रखते हैं। Is D two of the SCON register. In serial mode this bit gets a copy of the stop bit when an eight bit is data is received. मतलब अगर मोड वन में इसको काम कर रहे हैं तो क्या होगा, इसको स्टॉप बिट का एक कॉपी यहाँ पे मिलेगा, एट बिट डेटा अगर रिसीव करता है तो ओके, उसके साथ एक स्टॉप बिट्स भी रहेगी। This bit is rarely used any more, इसको बहुत रेयरली यूज़ कर दिया जाता है इन ऑल। एक्चुअल में ये रिसीव के लिए काम करता है, ये जो बिट एट है। Then in all our applications we will make R B eight equal to zero, हमारे काम का ही नहीं है, हमारे एप्लीकेशन में हम लोग आज इसका यूज़ नहीं कर रहे हैं अभी के इसमें। Then like T B eight the R B eight bit is also used in serial modes two and three, serial mode जो है टू एंड थ्री उसमें भी यूज़ होता है। देन ट्रांसमिट इंटरप्ट, देखो टी आई, टी आई आ रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो टी आई देखो क्या है, is bit D one of SCON register. Okay, ये एक्चुअल में डी वन जो है एसकॉन रजिस्टर का वो है। Then this is an extremely important flag bit in the SCON register, ये फ्लैग बिट बहुत इंपॉर्टेंट है। When the 8051 finishes the transfer of the 8 bit character, it raises the TI flag to indicate that it is ready to transfer another byte. मतलब क्या होता है, जब भी 8051 का ट्रांसफर हो जाता है पूरा 8 बिट का कैरेक्टर, अगर वो हमारा पूरा ट्रांसफर हो जाएगा तो ये क्या करेगा, एक टी आई फ्लैग को रेज करेगा। ओके, जैसे ही वो रेज करेगा तो हमें पता चल जाएगा कि ट्रांसफर हो चुका है। Then the T I bit is raised at the beginning of the stop bit, वो स्टॉप बिट्स के पहले ही वहाँ पे वो, वो, वो रेज किया जाता है। We will discuss its role further when, अभी जब नेक्स्ट लेक्चर हो गया तो अभी हम लोग देख सकते हैं उसमें कुछ। ओके, देन यहाँ पे हम लोग एग्जाम्पल नहीं दिखा रहे, हम सिर्फ यहाँ पे से यहाँ पे इसका थ्योरेटिकल व्यू देखेंगे। आर आई देखो क्या है, रिसीव इंटरप्ट, तो ये एक्चुअल में क्या है देखो, is the D zero bit of the SCON register. ये एक्चुअल में क्या है, हमारा एसकॉन रजिस्टर का डी जीरो बिट है। This is another extremely important flag bit in the SCON register. Flag SCON register का एक इंपॉर्टेंट फ्लैग बिट है ये भी। When the 8051 receives data serially via R X T, okay, R X T के थ्रू अगर हम लोग 8051 का डेटा देखते हैं, ओके, रिसीव करते हैं, तो क्या होता है, it gets rid of the start and stop bits. Okay, तो ये स्टार्ट एंड स्टॉप बिट्स में से बाहर निकल जाता है। And places the byte in the SBUF register, और जो बाइट था डेटा बाइट वो पूरा SBUF Register में रख देता है। उसके बाद वो आर आई फ्लैग, फ्लैग को रेज करेगा यहाँ पे to indicate that the byte has been received. Okay, receive हो गई है and should be picked up before it is lost, मतलब लॉस्ट होने के पहले उसको पिकअप कर लेना है। आर आई इज, यहाँ पे देखो क्या बताया, R I is raised half way through the stop bit, stop bit. देखो टी आई कहाँ पे था, बिफोर स्टॉप बिट वो वहाँ पे रेज हो जाता, तो यहाँ पे इसको रेज कब करेंगे हम लोग, half way through the stop bit, stop bits के हाफ स्टॉप बिट होगी उसके पहले हमें कर देना है। ओके, स्टॉप बिट जैसे हाफ हो जाएगी हमें आर आई बिट को ये रेज कर देना है। And we will soon see how this bit is used. Okay, तो ये सब प्रोग्रामिंग में हम लोग यूज इसको देख सकते हैं। So this is all about the SCON register, SBUF register and हमने क्या देखा इसमें बॉड रेट्स का देखा था ओके, स्टार्टिंग में 8051 का Serial Port Programming के हम लोग देखे थे। अभी अगले लेक्चर में हम लोग देखेंगे कुछ एग्जाम्पल्स भी होंगे उसमें कुछ, और नेक्स्ट टॉपिक्स भी रहेंगे कुछ। Okay, so I hope you have cleared all this things about the today's lecture. और इसमें आप ये भी देख सकते हो कि इसके कितने बिट्स है टोटल, वो पहले समझ लो। ओके, 8 के 8 बिट्स है और हर एक बिट का क्या फंक्शनिंग है उससे ही पता चलेगा। इसमें 2-3 तो काम के भी नहीं है, ओके ना, वो सब हम जीरो ही करके रखते हैं, तो बाकी के तो एटलीस्ट पढ़ के रखना पड़े। ओके, और सीरियल मोड्स कौन से कौन से यूज़ हो जाते हैं, मोड 0 है, मोड 1 2 3, लेकिन मोस्टली हम लोग ये मोड पे ही काम कर रहे हैं, मोड 1 पे। ओके, मोड 1 पे हम लोग काम कर रहे हैं, ये जो नीचे का है ना वो 0 1 के फॉर्म में इस पे काम कर रहे हैं। So this is all about the today's lecture. If you have, I hope you have clear, cleared this all these things. Thank you very much.